वंदे मातरम साथियों, विशेषकर ऐसे कर्मचारी साथी जो या तो सेवानिवृत्त हो चुके हैं, जो वरिष्ठ जन हैं वो, या ऐसे कोई कार्मिक या साथी या कोई व्यूअर जिनके परिवार में कोई सदस्य है वो सेवानिवृत्त हो चुके हैं, उनके RGHS कार्ड को पेंशनर कार्ड में कैसे बदलें या उनकी जो कैटेगरी है वो सर्विस कैटेगरी को पेंशनर में कैसे चेंज करें, उसके संबंध में कई प्रश्न भी आ, कई वीडियो में आए हुए हैं और कई साथियों ने मुझे पूछा भी है, तो मैं आपको इसका जो प्रोसेस है वो बताने का प्रयास कर रहा हूँ। बहुत ही छोटा सा प्रोसेस है, एक बार आप फॉलो कर दें तो आपका जो ये जो RGHS की सर्विस कैटेगरी है वो चेंज हो जाएगी। तो जहाँ तक संभव हुआ है मैं आपको ऑथेंटिक जानकारी देने का प्रयास कर रहा हूँ, लेकिन जो भी नियम्स या रूल्स है वो समय समय पे अपडेट होते रहते हैं, चेंज होते रहते हैं। तो अगर इसमें भी अगर कोई बदलाव होगा तो मैं आपको अगले वीडियो में सूचना दे दूंगा। और जहाँ तक मुझे जानकारी है ये अभी वर्तमान में प्रोसेस यही होगा। अगर कोई चेंज हुआ तो मैं अगले वीडियो में बताने का प्रयास करूंगा। तो जैसे एक उदाहरण के रूप में अपन देखेंगे तो जैसे एक कार्मिक है वो इकतीस सात दो हज़ार तेईस को सेवानिवृत्त हो चुके हैं, यानी जैसे आज की तारीख माने तो आज जैसे सेवानिवृत्त हो चुके हैं और सेवा में रहते हुए उन्होंने RGHS कार्ड बनाया था, उसका उपयोग भी किया था। अब सेवानिवृत्ति के बाद में RGHS कार्ड में जो सर्विस थी वो कैटेगरी चेंज करनी पड़ेगी, क्योंकि वो पहले तो सर्विस में थे, अब पेंशनर है। तो पेंशनर कैटेगरी कैसे चेंज होगी, उसका क्या प्रोसेस होगा, तो वो प्रोसेस एक आपको मैं बताने का प्रयास कर रहा हूँ। तो सबसे पहले तो आपको RGHS कार्ड में सर्विस कैटेगरी परिवर्तन करवाने के लिए निम्न प्रक्रिया को फॉलो करें। अब पहला जो स्टेप होगा उसमें है कि परियोजना निदेशक जो RGHS के हैं उनको कार्ड में सर्विस केटेगरी चेंज के लिए एक ऑफलाइन आवेदन पत्र लिखें, एक एप्लीकेशन लिखें। सेवा में श्रीमान जो भी परियोजना निदेशक है RGHS, जिसका एड्रेस भी यहाँ दिया हुआ है, उस एड्रेस पे आपको एक एप्लीकेशन लिखनी है जिसमें आपको RGHS कार्ड के नंबर वगैरह और सारी डिटेल्स, एम्प्लॉय आईडी वगैरह जो भी आपके है वो उसमें डिटेल दे दे। और उसमें आपको लिखना है कि मेरा जो सर्विस कैटेगरी है वो चेंज करें, अब मैं सेवानिवृत्त हो चुका हूँ। और उसमें साथ में आपके अगर जो सेवानिवृत्ति आदेश वगैरह पीपीओ नंबर वो जार, अगर जारी हो जाए तो वो भी आप साथ में लगा दें ताकि क्लियर हो जाए। तो जो एड्रेस होगा वो होगा कि परियोजना निदेशक RGHS, राज्य बीमा और प्रावधान निधि विभाग, वित्त भवन, डी ब्लॉक, द्वितीय तल, ज्योति नगर, जयपुर 302005। इस एड्रेस पे आपको ये लेटर भेजना है। मैं आपको दोबारा एड्रेस बता देता हूँ। परियोजना निदेशक RGHS, राज्य बीमा एवं प्रावधान निधि विभाग, वित्त भवन, डी ब्लॉक, द्वितीय तल, ज्योति नगर, जयपुर 302005। इस एड्रेस पे आपको एप्लीकेशन लिखनी है और एप्लीकेशन के साथ में आपको क्या क्या दस्तावेज संलग्न करने हैं, फोटोकॉपी संलग्न करनी है। एक तो आपका जो RGHS कार्ड बना हुआ था वो आप साथ में लगा दें और सभी पे जो भी आपके फोटोकॉपी तो उस पर आपके अपने सेल्फ हस्ताक्षर यानी सेल्फ अटेस्ट कर लें। उसके बाद पीपीओ की कॉपी, आपको पीपीओ जारी हो गया होगा क्योंकि आजकल जो पीपीओ का प्रोसेस है वो IFMS 3.0 के माध्यम से ऑनलाइन हो रहा है और लगभग सेवानिवृत्ति के दिन ही सारी प्रोसेस शुरू हो रही है या आपकी सारी जो फॉर्मेलिटीज पूरी हो रही है। तो पीपीओ कार्ड की कॉपी, RGHS कार्ड की कॉपी, इसके अलावा जन आधार कार्ड की कॉपी और सेवानिवृत्ति आदेश की प्रति। ये जो चारों डॉक्यूमेंट है इनकी फोटोकॉपी आप साथ में संलग्न कर लें। और आपको ऑफलाइन जो एड्रेस मैंने बताया है, परियोजना निदेशक RGHS, राज्य बीमा और प्रावधान निधि विभाग, वित्त भवन, डी ब्लॉक, द्वितीय तल, ज्योति नगर, जयपुर, इसको आपको भेज देना है। इसके बाद ये तो हो गया ऑफलाइन प्रोसेस। इसके बाद में कुछ ऑनलाइन प्रोसेस भी आप कर लें ताकि आपका जो भी काम है वो जरूरी जल्दी हो जाए। तो जैसे ही आप डाक से भेज दें उसके कुछ दिनों बाद में, यानी जैसे आप अंदाज़ लगा दें कि चार पाँच दिन में वहाँ पहुँच जाएगा, तो उसके बाद में आप ऑफलाइन जो आवेदन प्रेषित करने के बाद RGHS की जो हेल्प डेस्क है उस पर एक मेल भी कर दें और हो सके तो जो एप्लीकेशन और जो पीपीओ की और इन सब की कॉपियों की पीडीएफ बना करके उस मेल में आप भेज दें। और जो ईमेल आईडी उसकी रहेगी help desk dot R G S S at Rajasthan dot G O V dot in, यानी एक बार मैं पुनः आपको बता दूँ, help desk dot R G S S at Rajasthan dot G O V dot in, इस ईमेल पे आपको मेल भेजना है जिसमें आपकी एप्लीकेशन, RGHS कार्ड की कॉपी, पीपीओ की कॉपी, जनआधार की कॉपी और सेवानिवृत्ति आदेश की फोटोकॉपी, ये सारी एक बार सभी की इमेज को आप पीडीएफ बना लें और वो भी आप साथ में संलग्न कर लें ताकि अगर मान लो ऑफलाइन आवेदन नहीं पहुंचे तो एक पूरा आवेदन है वो एक तरह से आपका ऑनलाइन भी पहुंच जाए। तो ये दोनों काम करें। उसके बाद आवेदन भेज दें, ईमेल करें, उसके बाद में चार पाँच दिन बाद या तो इंतज़ार करें, फिर भी आप चेक करते रहें। और अगर मान लो उसके बाद भी आपकी कैटेगरी चेंज नहीं होती है तो RGHS की एक हेल्पलाइन नंबर है वन एट वन, इस पर भी आप कॉल करते रहें। अपनी जो भी डिटेल्स है वो पास में रखें, आपके जो RGHS कार्ड की नंबर वगैरह है या जो भी जानकारी आपके पास मांगी जाए, आपकी जो एम्प्लॉय आईडी वगैरह है वो आप अपने पास रखें ताकि जब भी कॉल करें एक बार वो जानकारी आप बता सकें। उसके बाद में कुछ दिनों बाद में जैसे ही आपके वहाँ कार्ड की कैटेगरी चेंज हो जाएगी, या तो आपके मोबाइल जो भी रजिस्टर्ड मोबाइल वगैरह उसमें मैसेज आएगा, नहीं तो आप पुनः S S O I D है उसमें चेक करें और जो सिटीजन ऐप्स है गवर्नमेंट टू सिटीजन उसमें RGHS को आप ओपन करें और अपना जो RGHS कार्ड है उसको आप देखेंगे, डाउनलोड करेंगे तो आपका जो संशोधित ई कार्ड है वो डाउनलोड कर लें, यानी जिसमें आपकी कैटेगरी है वो चेंज होकर के आएगी। तो ये पूरा प्रोसेस था कि सबसे पहले आपको ऑफलाइन आवेदन भेजना है, उसके बाद में आप एक ईमेल भी कर दें, उसी ऑफलाइन आवेदन की कॉपी की पीडीएफ बना करके ईमेल में भेज दें और कुछ लिख भी दें कि मेरी कैटेगरी चेंज करने की कृपा करें। उसके बाद में आप वन एट वन पर भी कॉल करें ताकि आपका काम है वो जल्दी से जल्दी हो जाए। और उसके बाद में आप अपने S S O I D में जाकर के चेक करते रहें कि आपकी कैटेगरी चेंज हुई कि नहीं हुई, और जब भी संशोधित हो जाए आप जो ई कार्ड है डाउनलोड करके उसको प्रिंट कर लें। तो ये महत्वपूर्ण जानकारी थी, आशा करता हूँ आपके लिए उपयोगी रहेगी। और इस तरह की अपडेटेड जानकारी के लिए चैनल पर बने रहें। वीडियो अगर अच्छा लगे तो उसको लाइक करें, शेयर करें और अभी सभी जो भी अपने साथी है उनके साथ शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि जब भी कोई नया वीडियो अपलोड हो आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय हिंद, जय भारत।